सर, सबसे पहले जानेंगे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में कि आपकी क्या राय है इस विषय पर, ये एक्ट हिंदुस्तान के लिए ज़रूरी है या नहीं है?
देखिए दोस्त, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट ये एक ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो लोग हमारे पड़ोसी मुल्कों के सताए हुए अल्पसंख्यक हैं, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो पाकिस्तान हो और चाहे वो बांग्लादेश हो। हमारे यहाँ आपने देखा है कि हिंदुस्तान के अंदर जो माइनॉरिटीज़ रहती हैं, हिंदू हों, मुस्लिम हों, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, पारसी, जो भी कम्युनिटीज़ यहाँ रह रही हैं, सब इतने अच्छे भाईचारे से रहते हैं कि कभी किसी एक भी माइनॉरिटी कम्युनिटी ने एक भी एप्लीकेशन नहीं लगाई कि भाई हम आपकी सिटीजनशिप छोड़ना चाहते हैं और पड़ोसी मुल्क में जाना चाहते हैं। बट उसी के अगर आप दूसरा पहलू देखें तो अफगानिस्तान हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, वहां पर माइनॉरिटीज को इतना सताया जाता है कि वो लोग वहां पर एप्लीकेशंस देते हैं और वहां की कंट्रीज को छोड़कर हिंदुस्तान आने में उनको अच्छा लगता है कि भाई हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां अमन का मुल्क है, शांति का मुल्क है, तरक्की का मुल्क है। तो वो जब यहां पर आते हैं तो उन जो वहां की माइनॉरिटीज हैं, यहां पर उनको सिटीजनशिप लेने में बड़ी दिक्कतें पेश आ रही थी। पहले की सरकारों ने इस पर कोई ध्यान ही नहीं दिया। जब मोदी जी आए और उन लोगों ने अमित शाह जी से मिले, मोदी जी से मिले वो लोग, तो मोदी जी को यह महसूस हुआ कि हाँ, कुछ ना कुछ तो इन लोगों के लिए करना चाहिए। तो उनको सिटीजनशिप मिलने में दुश्वारी ना आए, इजी हो जाए उनके लिए, उसके लिए एक बिल लाया गया है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट। जो बिल था अब वो एक्ट हो गया है, क्योंकि राष्ट्रपति के मोहर के बाद वो एक्ट बन गया। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है वो उन लोगों के लिए, हिंदुस्तान में जो लोग रह रहे हैं उनसे तो इसका कोई लेना देना ही नहीं।
लेकिन सर, एक बड़ा सवाल जो यहाँ ये उठता है कि अगर पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, वहाँ से अगर हिंदू है या क्रिश्चियन है या सिख है, वो लोग अगर आते हैं शरणार्थी के लिए उनको एक्ट ये हेल्प करेगा। लेकिन अगर वहाँ से मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, क्योंकि परेशान तो वो लोग भी हैं, तो अगर वो आकर यहाँ इस देश में रहना चाह रहे हैं तो इस उनके साथ फिर ऐसा भे, ये भेदभाव क्यों किया गया इस एक्ट में?
देखो बॉस, ऐसा है कि कहीं पर भी यह नहीं कहा गया कि कोई मुसलमान आ नहीं सकता, आ जरूर सकता है, बट जो रियायतें वहां की माइनॉरिटीज को मिली हैं वो रियायत उनको नहीं मिलेगी। आपने भी देखा अदनान सामी यहां पर आए, तस्लीमा नसरीन आने की कोशिश कर रही थी, इस तरीके के बहुत से लोग आए, उनको कोई मनादी नहीं है। बट अगर सभी जो इन कंट्रीज की मेजोरिटी है उनको भी हम अपने ही देश में ले आएंगे तो इस देश की अर्थव्यवस्था कैसे चलेगी?
फिर तो ये कर दीजिए कि अफगानिस्तान, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश मिलाकर एक बड़ा यहां पर एक प्रोविंस बना दीजिए, उस पर मोदी जी राज कर लें, वो बहुत बढ़िया रहेगा। वैसे तो पॉसिबल नहीं है कि सभी अगर मुस्लिम्स भी यहां पर आके रहने लग जाएंगे बाहर के, तो ये देश कैसे चलेगा? इतनी बड़ी तादाद में जब लोग आएंगे, क्योंकि प्रताड़ित तो वो भी है जो लोग सन सैंतालीस में आजादी के टाइम पर पाकिस्तान चले गए। आप क्या सोच रहे हैं वहां पर वो खुश हैं? वहां पर आज तक शरणार्थी का ठप्पा है उनके ऊपर, मुहाजिर कहलाते हैं वो, और उनके साथ दोयम दर्जे का ही सलूक करते हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है। बट हम सबको तो नहीं बुला सकते यहां पर।
लेकिन सर एक और बात है यहाँ से कि जो विरोध हो रहा है पूरे देश में हो रहा है इस वक्त, ऐसा नहीं है। और इनफैक्ट दिल्ली जय जो भारत की राजधानी है, यहाँ पर भी जो है इसका बहुत बड़ा विरोध अभी देखने को मिला। हाल ही में जामिया की अगर बात की जाए तो ये जो विरोध है, जो पूरी कम्युनिटी विरोध कर रही है, खासतौर से इस चीज़ के लिए भी ये बात उठती है कि उनके पास प्रूफ क्या होगा अगर उनसे सबूत मांगा जाए यहाँ के रहने वाले लोगों से, क्योंकि जो पुराने जो है उनके पास अगर कोई सबूत मांग ले कि अब अभी जो लोग हैं, अभी के लोगों के पास तो उनका एविडेंस है, लेकिन अगर वो पहले का मांगे कि वो कितने साल से रह रहे हैं, क्या रह रहे हैं, बाई चांस नहीं है, तो क्या उनको भी देश से बाहर निकाला जाएगा?
बॉस, मैं आपको बार बार ये बता रहा हूं कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में यहां जो भी रह रहा है, वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध, जैन, पारसी, कोई भी हो, उससे कोई सबूत मांगने का मकसद ही नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है। आप इसको पढ़िए, जो हमारा ये सीएए पारित हुआ है उसको आप पढ़िए, ऐसा कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ एक भ्रम फैलाया जा रहा है। हुआ क्या है मैं आपको बताऊं, धारा 370 एक टेम्परेरी बिल था, उसको कांग्रेस गवर्नमेंट 60 साल खींच लाई, हो नहीं सकता, ये होगा वो होगा। एक झटके में इस मोदी सरकार ने वहां पर उसको खत्म कर दिया। अब वहां पर सब कुछ बढ़िया चल रहा है। राम मंदिर का मुद्दा आजादी से भी पहले से ये उलझा हुआ था, आज तक इसको ये सॉल्व नहीं कर पाए। इसको ऐसा इन्होंने बना के डाल दिया था कि ये तो कभी सॉल्व ही नहीं हो पाएगा, ये होगा, दंगे होंगे, ये होगा, वो होगा। मोदी सरकार ने एक सही नीति बनाकर सभी लोगों को आपस में भेदभाव भूलकर सौहार्द बनाकर इसका एक फैसला कोर्ट के जरिए आया और वो बड़े शांतिप्रिय तरीके से लागू हो गया। अब जो ये अपोजिशन है, इसको ये लग रहा है कि अगर हम हर फैसले पर चुप बैठे रहेंगे तो लोगों को तो लगेगा मोदी जी तो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, भाई इसमें तो कुछ गलत ही नहीं है, देखो अपोजिशन भी कुछ नहीं बोल पा रहे। तो इन्होंने एक ये मुद्दा क्रिएट करा, जबकि हिंदुस्तानी मुसलमान के लिए तो इसमें कुछ है ही नहीं, मगर उन्होंने ये क्रिएट करा और लोगों को बरगलाया, लोगों को, लोगों के बीच भ्रम फैलाया कि किसी तरीके से ये आग फैले। और जब ये खबरें आएंगी न्यूज में तो बाहर के जो ममालिक जहां पर मोदी जी जाते हैं और उनको वहां का नागरिक सर्वोच्च सम्मान मिलता है, चाहे वो दुबई हो, चाहे वो सऊदी अरब हो, या और जितने भी ममालिक हैं, वहाँ पर उनको दिखा सकें, देखो जी मोदी जी इतने बढ़िया नहीं है जितने आपको लगते हैं, मोदी जी तो देखो यहाँ के मुसलमानों के साथ ऐसा कर रहे हैं। तो सिर्फ एक ये भ्रम फैलाने के लिए, एक कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। बाकी जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लोग पढ़ेंगे तो वो खुद इन लोगों को गाली देंगे कि इन लोगों ने हमें भ्रम फैलाया। आज जामिया में देखिए आप क्या हो रहा है, वहाँ स्टूडेंट्स हैं, उनको बरगलाया गया, और स्टूडेंट्स की आड़ में जो वहाँ की राजनीतिक पार्टियाँ हैं, उनके जो गुर्गे हैं, वो लोग स्टूडेंट्स के बीच में घुसे, उन लोगों ने पथराव करा दिल्ली पुलिस के ऊपर, उन लोगों ने यूनिवर्सिटी के अंदर से पथराव करा, और बदनाम कौन हुआ? जामिया का स्टूडेंट बदनाम हुआ। ये सिर्फ अपना रोटी सेकना जानते हैं, राजनीतिक रोटी है, बाकी इनको नहीं मतलब किसी को चोट लग रही है, कोई यूनिवर्सिटी बदनाम हो रही है या कुछ हो रही है, इनको सिर्फ अपनी राजनीतिक रोटियाँ सीखनी है, क्योंकि दिल्ली में आने वाले टाइम में चुनाव होने वाला है डेढ़ दो महीने में, तो इनको लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरीके से बीजेपी चलती चली जा रही है, सारे काम बढ़िया करती चली जा रही है, ऐसा ना हो दिल्ली में भी हमारी जमीन खिसक जाए और बीजेपी आ जाए। तो कुछ ऐसा भ्रम फैला दिया जाए, कुछ ऐसा फसाद कर दिया जाए कि लोग जो है वो हमारी तरफ खिंच के आए, लोग बीजेपी को बुरा माने।
लेकिन, लेकिन, लेकिन सर एक और चीज़ इस पे यहाँ पे ये उठती है कि क्या, अ, अभी जैसे हाल ही में पुलिस के ऊपर भी आरोप लगे हैं कि पुलिस ने अपनी, अपनी तरफ से जो है पुक-, अ, बसों में आग लगा दी और लोग स्टूडेंट को बिना वजह मार रही है, पीट रही है। आप खुद उसके वहाँ के स्टूडेंट भी रहे हैं वहाँ पे जामिया के, तो आपको क्या, आपको क्या लगता है इसमें कैसी राजनीति आप देखते हैं फिर?
देखिए मैं आपको बताऊँ, पुलिस के ऊपर अगर आप आरोप लगाते हैं कि जी पुलिस आग लगा रही है, मीडिया ने उसको कंडेम कर दिया कि आग लग रही थी, वो पानी डाल रहे थे उस आग को बुझाने के लिए। दूसरा एक इंसिडेंट जो कुछ लड़कियों को दिखा रहे हैं वो कि वो उसको एक लड़के को बचा रहे हैं। पहले वो लोग दिल्ली पुलिस हाय हाय करते हैं, ये कहते हैं कि बीजेपी के दलालों को जूते मारो सालों को। अगर इस तरीके के लैंग्वेज आप यूज करेंगे और पुलिस के ऊपर इतना मतलब एक तरीके से अग्रेसिव होके जाएँगे, पुलिस अपना बचाव भी ना करे। क्या आपने देखा कितने पुलिस वालों के सिर फूटे हैं, कितने पुलिस वाले घायल हैं? मैं मानता हूँ जिन स्टूडेंट्स के साथ हुआ गलत हुआ, बट पुलिस अपना बचाव तो करेगी ना। उस बचाव में अगर किसी स्टूडेंट के चोट लगती है, किसी पुलिस वाले की चोट लगती है, तो वो ऑब्वियस है। और मैं आपको बता दूँ, आज से पहले भी क्या ऐसा नहीं हुआ? जामिया में जब मैं पढ़ता था उस टाइम सलमान रुश्दी की एक किताब है सैटेनिक वर्सेस, उसमें मुशी, प्रोफेसर मुशीरुल हसन थे, अब तो वो दुनिया में नहीं है, उन्होंने उसके फेवर में बयान दिया, जामिया में आग लग गई बुरी तरीके से, और जामिया में उस टाइम भी पुलिस यूनिवर्सिटी के अंदर घुसी है, मैं वहाँ मौजूद था, और जो पुलिस ने नहीं करा वो भी करा। बट क्या था उस टाइम कांग्रेस की गवर्नमेंट थी।
उस टाइम लोगों ने इतना हल्ला नहीं मचाया। आज BJP गवर्नमेंट है कि जरा सी अगर किसी के खरोच भी आती है तो हल्ला मचाते हैं। उस टाइम अगर कोई लोग शहीद भी हो गए, कोई दिक्कत भी हो गई तो भी कोई दिक्कत नहीं हुई। ये तो एक मोदी सरकार को बदनाम करने की साजिश है। बाकी दिल्ली पुलिस ने जो भी करा, अगर गलत करा तो वो कंडेम करना चाहिए उसको। बट अगर वो लोग अपना बचाव कर रहे हैं और वो जो गुंडे हैं वहां की राजनीतिक पार्टियों की, वो घुसकर वहां पर हंगामा कर रहे हैं, तो वो तो बर्दाश्त नहीं करते।
लेकिन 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 जब इस तरीके की चीज़ें होती है और जब पुलिस प्रशासन की जिम्मेदारी होती है, खासतौर से अब दिल्ली के अंदर अगर बात की जाए, केंद्र सरकार है और पुलिस जो है सांसद के अंडर आती है और सांसदों की जिम्मेदारी बढ़ जाती है यहाँ पर कि पुलिस प्रशासन से वो अच्छे से काम करवाए, लेकिन यहाँ कहीं ना कहीं फेल होता हुआ दिख रहा है वो काम, क्योंकि जो प्रदर्शन हुआ है उससे नुकसान बहुत हुआ है, स्टूडेंट्स को अलग नुकसान हुआ है, पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को अलग अलग नुकसान हुआ है। तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बिल्कुल सही बात है, एजिटेशन हुआ है, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान हुआ है। जामिया यूनिवर्सिटी जिससे मैं पढ़ा हूँ, मैं उसको एक तरीके से अपनी माँ मानता हूँ कि भाई जिसने मुझे एजुकेशन दी, मुझे आज इस काबिल करा के आज मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, तो जब उसको चोट पहुंचेगी तो ऑब्वियसली नुकसान तो होगा। मगर क्या करा जाए, जब एजिटेशन हुआ उसको रोकने के लिए पुलिस ने भी अपनी तरफ से कार्रवाई करी तो वहां नुकसान हुआ। मगर नुकसान मैं आपको बताता हूं, मुझे जहां तक लगता है जामिया स्टूडेंट्स ने नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि वहां जो पॉलिटिकल पार्टीज के गुंडे थे उन्होंने जामिया को भी बदनाम करा, क्योंकि उनको, उनको अपने राजनीतिक रोटियां सेकनी है। वो जामिया बदनाम हो, वो स्टूडेंट्स बदनाम हो, वो पब्लिक प्रॉपर्टी भूखे, उनको कोई मतलब नहीं, उनकी राजनीतिक चमकनी चाहिए।
लेकिन सर आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि जो ये प्रदर्शन कर रहे हैं, जिस तरीके का ये आंदोलन हो रहा है, तो लोगों को शायद अवेयरनेस है नहीं इतना सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में।
बिल्कुल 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 ऐसा ही है जी।
लेकिन सर ऐसा इतने इतनी तादाद में लोग निकले, इतना बड़ा विरोध हुआ है, तो ऐसा कैसे संभव हो सकता है? ऐसे ये पॉसिबल है ही नहीं कि लोगों को पता ना हो इस चीज़ के बारे में, क्योंकि बड़े-बड़े लीडर्स इस चीज़ को अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं, तो क्या उन्होंने भी इस चीज़ को नहीं देखा सर?
नहीं, बड़े बड़े लीडर्स आप किसकी बात कर रहे हैं?
सर अब देखिए,
सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो BJP के, अगर वो BJP उज्ज्वला योजना में सिलेंडर बांटती है तो उसका भी विरोध करते हैं, जनधन में खाते खुलवाती है उसका भी विरोध करते हैं। अगर मोदी जी ने जो करेंसी वापस लेने का काम करा तो उसमें भी लोगों को परेशानी हुई। वो तो कोई भी काम आप अच्छा भी करेंगे उसमें भी विरोध ही करेंगे। दूसरी बात यह है, लोगों में जो भ्रम फैलाया जा रहा है वो क्या कर रहे हैं, citizenship amendment act plus NRC, national citizen register, उन दोनों को मिक्स कर रहे हैं और लोगों में भ्रम फैला रहे हैं। देखो आज तो ये हिंदुओं को इस तरीके से कर रहे हैं, कल को अगर आप NRC में नहीं आए और एक हिंदू NRC में नहीं आया तो उसको तो ये CAA के थ्रू सिटीजनशिप दे देंगे, बट आप कहां जाओगे, आप फंस जाओगे। मतलब कुछ हुआ नहीं, क्या होगा, ऐसा होगा, वैसा होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा। फ्यूचर टेंस में ये लोगों को डरा रहे हैं, प्रेजेंट टेंस की बात नहीं कर रहे। और मैं आपको बता दूं, NRC में भी अमित शाह जी ने बयान दिया, मोदी जी ने बयान दिया। कल एक चैनल पे मैं देख रहा था, मुख्तार अब्बास नकवी जो हमारे अल्पसंख्यक मंत्रालय में कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी ये कहा कि भाई जो हिंदुस्तान में मुसलमान रह रहा है और जिसके बाप दादा हिंदुस्तान में रहने वाले हैं, जो पुश्तियों से यहां पर रह रहा है, उस मुसलमान को डरने की जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। और देखो, मैं अगर यहां पर पैदा हुआ हूं, मेरे पास यहां का पढ़ाई का सबूत है कि भाई मैं यहां पढ़ा हूं, मेरी प्राइमरी एजुकेशन यहां हुई, सेकेंडरी हुई, कॉलेज मेरा यहां पर हुआ, मेरे पास यहां का बर्थ सर्टिफिकेट है, मेरे जो बुजुर्ग हैं वो यहां पर रहे हैं, पढ़े हैं, लिखे हैं, तो उनका सबके सर्टिफिकेट्स हैं। और अगर कोई पढ़ा लिखा भी नहीं है तो अगर उसके पास जमीन है तो उसके पास जमीन की फर्द अवेलेबल है। कल को कोई गांव में रह रहा है, उसके गांव के मकान के कागज हैं, भाई कागज तो आपको शो करना पड़ेगा, नहीं तो ये कैसे पहचान हो पाएगी कि कौन घुसपैठिया है और कौन हिंदुस्तान में रहने वाला है। क्या आप चाहते हैं क्या कि आपकी आड़ में घुसपैठिए बचे जाएं? घुसपैठिए हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे वो बांग्लादेशी हो, चाहे वो रोहिंग्या हो, कोई भी हो, घुसपैठ बर्दाश्त नहीं करी जाएगी। और जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं वो हिंदुस्तान से जाने चाहिए, बिल्कुल जाने चाहिए, इसके लिए कोई दो राय नहीं है। मुसलमान भी ये चाहता है, बट मुसलमानों को यह कहा जा रहा है कि किसी तरह से, क्योंकि एक्चुअल में एक बात और है दीपक भाई, कि इनके वोटर देखिए आप, बांग्लादेश में ममता जी ये कहती हैं वेस्ट बंगाल में कि जो बांग्लादेशी आया हुआ है मेरी लाश पे से होकर आपको उसे भगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उनके वोटर हैं। आसाम में अगर आप देखें तो जो वहां पर बांग्लादेशी आए हुए हैं वो एक पर्टिकुलर पार्टी कांग्रेस के वोटर हैं या और दूसरी पार्टी जो है वहां पर हैं उनके वोटर हैं। ये जानते हैं कि अगर ये लोग चले गए यार हमारी तो सरकार जो जमीन है वो खिसक जाएगी राजनीतिक, अब हम क्या करेंगे। इसी तरीके से हर जगह हालत है। इन्होंने जो है जो इलीगल माइग्रेंट्स आए हुए हैं उनका आधार कार्ड बनवा दिया, उनका पहचान पत्र बनवा दिया, उनको ये कोशिश करी गई कि वो यहीं पर रहें ताकि उनको ये अपीजमेंट पॉलिटिक्स के जरिए उनको अपना बना लें ये वोटर, और कुछ भी नहीं है। तो ये वोट की पॉलिटिक्स है जो लोगों को, जो हिंदुस्तानी मुसलमान बेचारा पिस रहा है उसको भड़का रहे हैं ताकि उनके आड़ में जो बाहर के लोग आए हुए हैं उनको ये बचा सके।
देश के उन तमाम लोगों को क्या कहना चाहेंगे जो इस वक्त एक सियासी दाव पेच में फंसे हुए हैं या जिनको पता नहीं है इस चीज़ के बारे में और बिना वजह वो परेशान हैं, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं आपको बताऊं, 90% लोग ऐसे हैं जिनको सियासत के तौर पर पता ही नहीं है कि एक्चुअल में ये हो क्या रहा है। मैं सिर्फ और सिर्फ ये अपील करना चाहता हूं उन लोगों से कि दोस्तों, यहां पर जो हिंदुस्तान में मुसलमान रह रहा है उसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता, और आप इस देश के उतने ही दर्जे के नागरिक हैं जितने बाकी दूसरे धर्मों के लोग हैं। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के बहकावे में ना आए। जो लोग CAA और NRC को जोड़कर आपके सामने पेश कर रहे हैं उनकी आप चालाकियों को समझें। किसी की राजनीतिक रोटियां सिक जाएं इसलिए आप यूज हो, ऐसा कोई काम ना करें। अगर फिर भी आपको लगता है कि कहीं कुछ खामी है तो आप पीसफुल प्रोटेस्ट करें, और ये ध्यान रखें कि आपके प्रोटेस्ट में कुछ गुंडे तत्व के लोग तो नहीं शामिल हो रहे जिसकी वजह से आप लोग बदनाम हैं। और अभी सुप्रीम कोर्ट में मामला लंबित है, शायद अभी आने वाले कुछ दिनों में उसकी तारीख भी होने वाली है। तो सुप्रीम कोर्ट बैठा है हमारे यहाँ, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, सारी अदालतें हैं। आप देखना, सुप्रीम को अगर कोई दिक्कत होगी तो सुप्रीम कोर्ट इसमें अमेंडमेंट कर देगा अगर कोई गलती उसको लगेगी। अव्वल तो मुझे नहीं लगता कि कुछ ऐसा कुछ है, बट अगर है तो वो गलती को उसको सही करेंगे। वो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। और एनआरसी से जो लोग आपको डरा रहे हैं, आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। और आप इसी तरीके से जैसे आज तक रहते आए हैं इस देश में, ऐसे ही रहेंगे। मगर आपकी आड़ में कोई बाहर का घुसपैठिया यहां पर रहे, वो यहां आके क्राइम करे, वो आके गलत काम करे, वो हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे और किसी को भी नहीं करना चाहिए।
जी सर, जनता विशेष से बात करने धन्यवाद।